हेलो फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे कि जो आपके एग्ज़ाम्स 15 जनवरी से स्टार्ट हो रहे हैं, कल यूनिवर्सिटी की तरफ से कई इंस्ट्रक्शंस दी गई हैं, जिसमें से एक है कि आपको शीट्स कौन सी लेनी है, कैसी लेनी है और उसमें कितने पेजेस होने चाहिए, कौन-कौन सी शीट्स लेनी है। हम बात करेंगे यूजी और पीजी दोनों के लिए और मैं आपको प्रैक्टिकल करके दिख-, प्रैक्टिकल दिखाऊंगा कि शीट्स कौन सी बेस्ट रहेंगी। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, आपको शीट्स लेनी है, वो लेनी है A four size. A four size कौन सी होती है मैं आ-, आगे दिखाऊंगा आपको प्रैक्टिकली, और प्रेफरेबली लाइन वाली हो तो सबसे बेटर रहेगा फॉर राइटिंग द आंसर, ठीक है। और सबसे फर्स्ट गाइडलाइन दे रखी है कि अंडर ग्रेजुएट स्टूडेंट जो यूजी वाले हैं उनको लेनी है thirty six A four size sheet, और जो पीजी वाले हैं, पोस्ट ग्रेजुएट वाले हैं, उनको लेनी है 40, यानी कि 40 लेनी है पीजी वालों को, और जो यूजी वाले हैं उनको लेनी है 36, 36, ठीक है। Only one side of the sheet should be used for writing the answer, यानी कि वन साइड। वन साइड क्या होता है वो भी आ-, आपको मैं प्रैक्टिकल दिखाऊंगा और अब समझा भी देता हूँ कि वन साइड का क्या मतलब होता है। 36 वन साइड। अगर हम शीट्स को आगे पीछे करेंगे वो हो जाएंगे 72। हमें ये नहीं करना, हमें ओनली 36 ही करना है वन साइड। वो मैं आपको प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा, आपको इजीली समझ आ जाएगा। और बी पॉइंट क्या है, the candidate are required to writing the following detail on the first page. आपको फर्स्ट पेज पे कौन सी डिटेल लिखनी है वो भी मैं आपको प्रैक्टिकल दिखाऊंगा। और जो आपको लिखना है सबसे पहले फर्स्ट पेज पे वो लिखना है यूनिवर्सिटी रोल नंबर, जो भी आपका रोल नंबर होता है, ठीक है, यूनिवर्सिटी का। और इन फिगर्स, यानी कि यहाँ पे फिगर्स में आएगा 1 2 3 4 7, जो भी आपका रोल नंबर इन वर्ड्स, यानी कि 1 1 ऐसे 1 2 3 सो ऑन, जो भी आपका रोल नंबर है। Then name of the student, semester कौन सा है आपका, सिक्स फिफ्थ जो भी आपका सेमेस्टर है। Then class, name of the paper, total number of pages कितने होने चाहिए स्टूडेंट, और subject code of the paper, और सिग्नेचर और डेट ऑफ एग्ज़ाम। अब हम देखते हैं प्रैक्टिकली। फ्रेंड्स, हमारे पास 3 शीटें हैं, इनमें से कौन सी यूज़ करनी है एग्ज़ाम के लिए। तो देखते हैं कि सबसे पहले देखते हैं कि ए फोर साइज शीट कौन सी होती है। सिंपली आप देख सकते हैं जो ये आप फ़ोटो कॉपी करवाते हैं, फ़ोटो स्टेट करवाते हैं मार्केट में जाके, वो simply A four size sheet होती है, ठीक है। आप देख सकते हैं ये ए फोर साइज शीट होती है। ब्लैंक पेज भी ले सकते हैं इस पर आप, लेकिन हैंड राइटिंग का असर बढ़ेगा आपका। और सेकंड है आप लाइंस वाली ले सकते हैं, ये देख सकते हैं। अगर लाइंस वाली नहीं मिलती तो आप पेंसिल से मार सकते हैं, लेकिन उसमें टाइम लगेगा ज़्यादा। आप लाइंस वाली ले सकते हैं। सबसे बेस्ट है वो ये वाली है। मार्केट में आपको बनी बनाई शीट्स मिलती हैं जिस पे आपके फॉर्मेट लिखा होता है पूरा आंसर शीट का, आप देख सकते हैं यूज़ फॉर द स्टूडेंट, ठीक है। इसमें roll number, university roll number, figures में, वर्ड्स में, ठीक है, और नेम ऑफ द स्टूडेंट और name of the paper, total number of pages, ये सब कुछ होता है इसमें। और सिंपल जैसा मैंने बताया है भी कि फॉर्म-, फॉर्मेट क्या है यूनिवर्सिटी का, कि आपको क्या लिखना है फ्रंट पेज पे, वो सेम इसी पे लिख, लिखा मिलता है। ये मेरा एग्ज़ाम है ये मेरा पेपर है जो मैंने फाइनल ईयर सितंबर में यूज़ किया था। सिंपल आप देख सकते हैं, ये मेरा मैथ्स का पेपर है, देख सकते हैं आप, मैथ्स का पेपर है ये मेरा। और यहाँ पे आपको रोल नंबर लिखना है और यहाँ पे अपना नेम और यहाँ पे नेम ऑफ द पेपर और टोटल नंबर ऑफ पेजेस, यानी कि मेरे टोटल नंबर ट्वेल्व थे सितंबर में, ट्वेल्व थे। अब आपके पास थर्टी सिक्स पेजेस हैं यूजी के लिए और फोर्टी पेजेस हैं पीजी के लिए, ठीक है। आपको जितने भी पेजेस फिल करेंगे आप, मैं दिखा देता हूँ। मैंने टोटल मेरे ट्वेल्व पेजेस हुए थे यूज़, तो मैंने यहाँ पे ट्वेल्व लिख दिया। और अगर आपके जितने भी पेजेस यूज़ होंगे, फोर पेजेस यूज़ होंगे या फिर ट्वेंटी एट पेजेस यूज़ होंगे, जितने भी होंगे आपको यहाँ पे लिखना है कि आपके इतने पेजेस यूज़ हुए हैं, ठीक है। और name of the date of exam, यहाँ पे डेट आएगी एग्ज़ाम और यहाँ पे सिग्नेचर आएगा। कोड ऑफ पेपर, जो भी आपका कोड होगा पेपर का वो यहाँ पे आएगा। और क्लास और सेमेस्टर, जो भी आपकी क्लास और सेमेस्टर होएगा वो यहाँ पे आ जाएगा इन वर्ड्स, यानी कि वन टू थ्री जो भी आपका रोल नंबर होगा वो लिखना है यहाँ पे, ठीक है। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स। एक बात मैं कहना चाहूँगा कि आप एक दो बार प्रैक्टिस करके देख लीजिए, क्योंकि मेरे ख्याल से थर्टी सिक्स पेजेस हैं तो लेंथी पेपर होगा आपका, और आपको भेजना भी हार्ड कॉपी भेजनी है पोस्ट ऑफिस जाके, तो कोई मेल वगैरह नहीं करने की, जिससे आपको ईजिली हो सके। और नेक्स्ट पेज पे भी आपको मिलेगा, और यहाँ पे सेकंड पेज, ये सब कुछ बने बनाए मिलते हैं, आप मार्केट में जाके ईजिली ख़रीद सकते हैं। अगर नहीं खरीद नहीं मिलता तो आपको ये प्रेफर रहेगा, प्रेफर करूँगा मैं कि आप ऐसी शीट्स लें जो ईज़िली मार्केट में अवेलेबल भी होती हैं और हैंड राइटिंग के लिए भी अच्छा रहेगा। यहाँ पे आप अपना कोड लिखें और यहाँ पे रोल नंबर इन फिगर्स, ठीक है, यहाँ पे आपके सिग्नेचर आ जाएंगे। हम फ्रेंड्स बात करें वन साइड, वन साइड क्या होता है? वन साइड का मतलब होता है कि हमें यहीं आगे ही करना है, बैक साइड नहीं करना। यानी कि अगर हम आगे और पीछे दोनों साइड करेंगे वो हो जाएगा हमारा टू साइड, हमें वन साइड ही करना है, यहाँ सिंपल आगे, ठीक है, वन साइड। देखिए फ्रेंड्स, जो शीट्स होनी चाहिए वो ए फोर साइज ही होनी चाहिए। ए फोर साइज क्यों यूनिवर्सिटी ने बोला? क्योंकि जब हम ऑफलाइन एग्ज़ाम देने जाते थे तब वो भी ए फोर साइज होती है। वो भी मैं बता देता हूँ आपको कैसी होती थी वो। जी हाँ, यही थी जो ये मैंने आर टी आई के थ्रू निकाली थी, अपनी निकलवाई थी यूनिवर्सिटी से। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल यही होती थी, लेकिन वो हॉरिजॉन्टल होती थी, ये वर्टिकली है, बस इतना फ़र्क है। आप देख सकते हैं ये सेम पेज मैं लगा के दिखाता हूँ आपको पीछे, तो देखिए बिल्कुल सेम है, जैसे यहाँ पे वैसे ही सेम है बिल्कुल। वो भी ए फोर साइज़ होती थी, ये भी ए फोर साइज़ है, ठीक है। ऐसा कुछ नहीं है कि जो यूनिवर्सिटी ऑफलाइन करवाती थी उसमें थोड़ी लंबी शीट्स होती थी, ऐसा बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल सेम है, ए फोर साइज़ ही होती थी वो भी, और जो आपने लेनी है वो भी ए फोर साइज़ लेनी है।
और फ्रेंड्स जो इवनिंग स्लॉट वाले हैं उनको यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे अपनी जो पीडीएफ है वो अपलोड करनी होगी। वो अब क्रिएट कैसे करनी है पीडीएफ उस पर अगर आपको होगा तो मैं वीडियो भी बना दूंगा। और नेक्स्ट डे जाके आपको जो हार्ड कॉपी है वो भी पोस्ट ऑफिस में सबमिट करवानी होगी। जैसी आपकी क्वेरी रहेगी मैं वैसी वीडियो बना दूंगा जिससे आप इजीली एग्ज़ाम दे सकें। तो थैंक यू फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगी तो शेयर करना, लाइक करना, सब्सक्राइब करना, कोई भी क्वेरी हो तो कमेंट करना। Thank you friends.